नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV Uttar Pradesh और मैं हूं युधिष्ठिर उपाध्याय। यूपी में छुटपुट घटनाओं के साथ दो चरण का मतदान शांतिपूर्ण तरीके से समाप्त हो चुका है, लेकिन तीसरे चरण में मतदान होने से पहले ही हिंसा की खबरें सामने आने लगी हैं। सपाई तो कुछ ज्यादा ही बौखलाए हुए हैं और मार काट पर उतारू हैं, खासकर जब से बीजेपी ने Akhilesh Yadav के खिलाफ करहल विधानसभा सीट पर केंद्रीय मंत्री SP Singh Baghel को मैदान में उतारा है, तब से सपा समर्थक बिल बिलाए हुए हैं और उन पर हमले पर हमले कर रहे हैं। एक बार फिर से केंद्रीय मंत्री SP Singh Baghel के काफिले पर मंगलवार को देर शाम हमला हुआ। हालांकि केंद्रीय मंत्री बघेल इस हमले में बाल बाल बच गए, मगर उनके काफिले में शामिल गाड़ियों को भारी नुकसान पहुंचा है। SP Singh Baghel का काफिला करहल की ओर बढ़ रहा था, जैसे ही अतीक उल्लापुर आया तभी उनके काफिले पर हमला हुआ। हमला कब हुआ, कैसे हुआ और कितने लोग थे, इसे लेकर खुद SP Singh Baghel ने सब खुलासा कर दिया।
के पैंतालीस मिनट पर खेतों में छुपे हुए बीस पच्चीस लोग इतने मैं देख पाया हूँ, हो सकता पीछे और हों। और वो अखिलेश भैया जिंदाबाद नारे लगाते हुए आए और उसमें एकदम पास आए। पहले तो मैं समझा शायद हमारे ही लोग हों, बगल में आके उनने, क्योंकि आजकल सौ सौ मीटर पर हमें हमें अपने लोग मिलते हैं। तो उन्होंने उसमें से एक बोला कि मैं उमाकांत नगला बदा का हूँ और जो है तू हमारे नेता के सामने चुनाव लड़ रहा है, तुझे आज ही जो है तेरा चुनाव कराए दे रहा हूँ, और हमारी पार्टी ने सांसद बनाया था। और उसने फिर एक नाम लिया बीटू, बीटू मार आज बच ना पाए मंत्री, इसका चुनाव आज ही कराए दे रहे हैं। तो ये तो उसमें असला भी दिख रहे थे उन पर, लाठी डंडे भी थे और सरिये बहुत थे। और उसके बाद हमारे सुरक्षा वालों ने एकदम नीचे उतरे तो वो लोग भागे, लेकिन जाते हुए और जाते हुए एक फायर हुआ है।
कुछ फायर वगैरह भी किया?
एक फायर, एक संजय शर्मा हमारे हैं जो खंदारी के रहने वाले हैं, उनकी फॉर्चुनर थी, उस पर उन्होंने फायर किया और उनकी गाड़ी पर पथराव भी किया, तो शायद लाइट वाइट उनकी भी टूटी है।
जाते हुए
गाड़ियां तो दस बारह क्षतिग्रस्त हैं, एफ आई आर में हम सबका वर्णन नहीं करना चाहते हैं। आ, और ये बौखलाहट का प्रतीक है, लेकिन भगवान ने आज बचाया है। मेरे पे जेड सुरक्षा ना होती और सी I S F ना होती, मैं किसी पुलिस को वो नहीं इन्फीरियर कर रहा हूँ, लेकिन सी I S F के जवान नहीं होते तो आज हम मारे जाते।
तो कौन लोग हैं इसके पीछे? मतलब
जो लोग ये कह रहे हैं हमारे भैया के सामने चुनाव लड़ रहे हो, जिस पार्टी ने तुम्हें सांसद बनाया और जिसके नारे लगा रहे थे वही लोग हैं, और कौन लोग होंगे। और आप मेरी मानता ये देखिए कि एफ I R लिखने के लिए मैं इन्वेस्टिगेशन जो भी हो जाए, मैं सैफई वालों को सबको आज एक सौ बीस बी में लिखा सकता था कि उनकी सह पर ये हुआ है, लेकिन ऐसा मैं नहीं कर रहा हूँ। मैं अभी चाहता तो अपनी पार्टी के लोगों से पचास साठ उन लोगों का भी नाम लिखवा सकता था, लेकिन मेरे पे इसके पहले एक दिन हम जा रहे थे नगला कुरियन, तो गढ़िया चौराहे पर देखा है इंस्पेक्टर करहल ने भी देखा है, और पीएसी उस दिन ना होती तो उस दिन भी मारे जाते।
इससे पहले भी।
रमा हमारी वो है शाक्य जी, गीता शाक्य जी के साथ कल अटैक हुआ है। आप एक वायरल देख रहे होंगे वीडियो जिसमें गाली गलौच हो रही है। मैं।
तो सुना आपने हमले से SP Singh Baghel कैसे बाल बाल बचे। उन्होंने खुद बताया कि अखिलेश जिंदाबाद के नारे लगा रहे लोगों ने हमला किया, अगर सीआईएसएफ नहीं होती तो जिंदा नहीं बचते। तो पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है, कार्रवाई तेज कर दी है। दरअसल SP Singh Baghel कभी मुलायम सिंह यादव के खासम खास और वफादार रहे हैं, लेकिन 2014 में उन्होंने मुलायम का साथ छोड़कर मोदी की शरण ले ली थी। वो यहां अखिलेश को कड़ी चुनौती पेश कर रहे हैं। ऐसे में करहल का मुकाबला रोचक हो गया है। देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।